नमस्कार बच्चों, RCI education hub के ऑनलाइन क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है। और आज हम पढ़ेंगे करण कारक, संप्रदान कारक और अपादान कारक। तो पढ़ते हैं, कर तक हमारा हो गया था कर्ता कारक और कर्म कारक। आज हम पढ़ेंगे करण कारक, यानी कि करण कारक होता क्या है। करण का शाब्दिक अर्थ होता है साधन, यानी कि कोई भी माध्यम या साधन। वाक्य में कर्ता जिस साधन या माध्यम से क्रिया करता है उसे क्या कहते हैं? करण कारक कहते हैं। जैसे मैं कलम से लिखता हूँ, यानी कि मैं किससे लिखता हूँ? कलम से। ये साधन हो गया किसका? लिखने का। कार्य करने का जो साधन होता है वो क्या कहलाता है? करण कारक कहलाता है। परी बैट से खेलती है, परी है वो किससे खेलती है? बैट से खेलती है। तो इसमें माध्यम क्या हो गया? इसमें कलम हो गया माध्यम और इसमें बैट माध्यम हो गया। यानी कि करण कारक क्या होता है? कर्ता जिस साधन या माध्यम से क्रिया करता है, यानी कि क्रिया को करने का जो माध्यम होता है वो क्या कहलाता है? करण कारक कहलाता है। चौथा है संप्रदान कारक। संप्रदान का क्या होता है? सम प्लस प्रदान, यानी कि देना या प्रदान करना। का शाब्दिक अर्थ क्या है? देना। वाक्य में कर्ता जिसे कुछ देता है अथवा जिसके लिए क्रिया करता है उसे क्या कहते हैं? संप्रदान कारक कहते हैं। जैसे सैनिकों ने देश की रक्षा के लिए बलिदान दिया, यानी कि सैनिकों ने किसकी रक्षा के लिए बलिदान दिया? देश की रक्षा के लिए बलिदान दिया। पुलिस ने चोर को दंड दिया। तो इसमें कौन सा कारक हो गया? संप्रदान कारक। ठीक है, संप्रदान कारक तो आपको वैसे भी आप संप्रदान यानी कि प्रदान करना, ठीक। और इसके आगे अपादान कारक। अपादान का विभक्ति चिन्ह क्या है अभी? करण का क्या है? से। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए या को, और अपादान से अलग। अपादान क्या होता है? से अलग। अपादान का अर्थ है पृथक। अपादान का अर्थ क्या है? पृथक। पृथक होना या अलग होना।
यानी कि जब कोई संज्ञा या सर्वनाम किसी दूसरे संज्ञा या सर्वनाम से अलग होता है तो उसमें कौन सा कारक होता है? अपादान कारक। संज्ञा व सर्वनाम के जिस रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु का दूसरे व्यक्ति या वस्तु से अलग होना, दूसरे व्यक्ति या किसी दूसरे या किसी व्यक्ति या वस्तु का दूसरे व्यक्ति या वस्तु से अलग होना क्या कहलाता है? अपादान कारक। जैसे पेड़ से पत्ता गिरता है, अरे पेड़ से पत्ता गिरता है यानी कि पेड़ से पत्ता क्या हो रहा है? अलग हो रहा है ना, तो पेड़ से पत्ता गिरता है, इसमें कौन सा कारक हो गया? अपादान कारक हो गया। विजयशाला से घर आया, तो इसमें कौन सा हो गया? इसमें भी क्या हो गया? अपादान कारक, यानी कि विद्यालय से घर आ रहा है, यानी कि विद्यालय से अलग हो रहा है, तो इसमें कौन सा अपादान कारक? अपादान कारक ये होता है कि एक व्यक्ति या वस्तु दूसरे व्यक्ति या वस्तु से अलग होती है, तो उसमें कौन सा कारक होता है? अपादान कारक होता है। आप प्रश्न नंबर 1, पहले तो आपको लिखना है कारक कितने प्रकार के होते हैं। कारक कितने प्रकार के होते हैं? विभक्ति चिन्ह समेत लिखिए।
प्रश्न नंबर 2, करण कारक व अपादान कारक के 3-3 उदाहरण लिखिए।
तो उसमें क्या आप मिलाते जाओ मिलाते जाओ मिलाते जाओ, आपका साल्ट ऐड होते जाओ, that is known as
प्रश्न नंबर 3,
और वो आपको ये समझ में आ गया होगा। अब देखिए बात करते हैं सोल्यूबिलिटी। तो सोल्यूबिलिटी क्या होती है? The amount of
कर्म कारक किसे कहते हैं?
solute which is dissolved in a solvent at a given temperature. Understand? क्या होता है? The amount of solute
ठीक है, आपको ये करना है। और अब हमारे कितने कारक और बच गए? 3 कारक बच गए। कौन कौन सा बच गया अभी?
in a solvent.
संबंध कारक, अधिकरण कारक और संबोधन कारक। ये तीनों कारक, इन तीनों कारकों के बारे में हम अगली क्लास में अध्ययन करेंगे। आज के लिए इतना ही है, ठीक है। और आपको इनको याद करना है, अच्छे से पढ़ना है, याद करना है और सुंदर सुंदर हैंडराइटिंग में लिखना है। धन्यवाद।